साथियो, मुझे इस बात का भहुत संतोस है कि मन की बात में हमने देश की नारी शक्ती की सेंकडो प्रेनादाई गाथाओं का जिक्र किया है। चाहे हमारी सेना हो या फिर खेल जगत हो मैंने जब भी महलाओं की उपलब्दियों पर बात की है उसकी खूब प्रसमसा हुई है। जिनों ने हजारों इको फ्रेंडी टेरा कोटा कप्स दिर्यात किये उनसे भी देशने खूब प्रेना ली। तमिल नाडू में ही बीस हजार महलाओं ने साथ आकर बेलोर में नाग नदी को पुनरजीवित किया था। ऐसे कितने ही अभ्यानों को हमारी नारी शक्ति ने नेत्रुत दिया है और मन की बात उनके प्रयासों को सामने लाने का मंच बना है। साथियों, अब हमारे साथ फोन लाइन पर एक और सज्जन मोजूद है। इनका नाव है मंजूर एहमद। मन की बात में जम्मू कश्मीर की पैंसिल स्लेट्स के बारे में बताती हुए मंजूर एहमद जी का जिक्र हुआ था। मंजूर जी कैसे हैं आप। मन की बात के इस सौवे एपिसोड में आप से बात करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। अज़ा ये पैंसिल स्लेट्स वाला काम कैसा चल रहा है। कितने लोगों को अब रोजगार मिलता होगा। अभी मेरे पास 200 पुलस है। अरे वाँ! मुझे बहुत खुशी हुई। जी सर, जी सर, अभी एक दो महिने में अभी मैं इसको एक्सपांट कर रहा हूँ कि और 200 लोगों को रोजगार बढ़ जाएगा। वाँ, वाँ, देखिए मंजूर जी, मुझे बराबर याद है और उस दिन आपने मुझे कहा था कि एक ऐसा काम है जिसकी न कोई पहचान है, न स्वयम की पहचान है और आपको बड़ी पीड़ा भी थी और इस विज़े से आपको काभी बड़ी मुझेले होती थी वो भी आप कह रहे थे लेकिन अब तो पहचान भी बन गई और दो सो से ज़्यादा लोगों को रोज़गार दे रहे हैं जी सर, जी सर और नए एकस्पांशन करकर और दो सो लोगों को रोज़गार दे रहे हैं ये तो बहुत खुची की ख़़़ दी आपने इवन सर यहां पे जो फार्मर है सर उनका भी बहुत बड़ा इसमें फाइदा मिला सर तब से 2000 का ट्री बेचते थे अभी वही 3500 तक पहुंच गया सर इतनी डिमार्ड बढ़ गी सर इसमें तब से और अपनी पहचान भी बनगी इसमें बहुत से आड़ रहे अपने पास सर अभी में आगे एक दो महीने में और एकस्पेंट करके और दो डाए सो दो चार गाओं में जितने भी लड़के लड़के हैं इसमें एड़्यस हो सकता है उनका भी रोजी रोटी चल सकता है सर देखि से बहुत बहुत सुपकामना है दन्यवाद वया साथियों हमारे देश में ऐसे कितने ही प्रतिभाशाली लोग हैं जो अपनी मेहनत के बरबुते ही सफरता के सीखर तक पहुंचे हैं मुझे आद है विशागा पत्नम के बैंकट मुल्ली प्रसाजी ने एक आत्म निर्भर भारत चार्ट शेर किया था उन्होंने बताया था कि वो कैसे जादा से जादा भारतिय प्रोडक्स ही इस्तिमाल करेंगे जब बेतिया के प्रमोज जी ने LED बल्ग बनाने की छोटी यूनिट लगाई या घट मुक्तेश्वर के संतोज जी ने मैट्स बनाने का काम किया मन की बात ही उनके उत्पादों को सब के सामने लाने का माध्यम बना हमने मेकिन इंडिया के अनेक उदारों से लेकर स्पेस स्टार्ट अप्स तक की चर्चा मन की बात में की है